मैं तनुश्री और आप देखते रहिए Bhojpuri Baten.
Khesari ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अ, आपकी फिल्म रिलीज हो रही है कूली नंबर वन पाँच तारीख को, क्या कहना चाहेंगे फिल्म को लेकर?
सबसे पहले कि इस चैनल के देखने वाले जितने भी श्रोता हैं सबको मेरे तरफ से प्रणाम। और कुली एक जो सब्जेक्ट है हमारी, जो अश्लीलता का हमेशा दाग लगा रहता है भोजपुरी पे, तो हम लोगों ने, और मैं जितने भी इधर सिनेमा कर रहा हूँ एक सोशल काम पे कर रहा हूँ, ताकि कुछ तो उससे दुनिया सीखे, क्योंकि एक फिल्म ऐसा चीज़ होता है कि उससे कहीं ना कहीं कुछ सीखने को मिलता है, दुनिया उस चीज़ों को फॉलो करती है। तो एक संदेश है कि पहले के बच्चे अनाथ होते थे, आजकल माँ बाप ही अनाथ हो जाते हैं। तो उसके लिए
अ, क्या
सबसे पहले इस चैनल के देखने वाले जितने भी श्रोता हैं सबको प्रणाम है। और कुली नंबर वन एक ऐसी फिल्म है कि कुली का मतलब ये नहीं कि किसी का सामान उठाते हैं, कुली एक सब्जेक्ट है कि पहले बच्चे अनाथ होते थे, आजकल माँ बाप ही अनाथ हो जाते हैं और उनका बोझ उठाता है एक अनाथ आदमी। तो अगर इस फिल्म को देखकर अगर कोई भी आदमी जो माँ बाप को अनाथ आश्रम छोड़ देते हैं, अगर उन्होंने अपने बाप और सिनेमा बनाया, यही उद्देश्य है। और एक अच्छी सिनेमा का हिस्सा हूँ मैं, इस बात की खुशी है मुझे। और मेरे, मेरे तरफ से पूरी टीम को दिल से thank you कि जो Bihar में किसी टाइप की सिनेमा लोग बनाते हैं, रिलीज़ करते हैं, तो हमने एक अच्छी सिनेमा बनाने की काम किया है। अगर इसको लोग पसंद करेंगे और ऐसे सिनेमा को बढ़ावा देंगे, देखने का काम करेंगे, तो शायद हर आदमी एक अच्छा सिनेमा बनाने का काम करेगा और पब्लिक तक पहुंचाने का काम करेगा।
अ, खेसारी जी, क्या जरूरत पड़ी कि आपको कूली बनना पड़ा अब फिल्म में?
देखिए, कुली तो हर आदमी है, कोई समाज का बोझ बोझ उठाता है, तो कोई परिवार का बोझ उठाता है, तो कोई देश का बोझ उठाता है, तो कुली तो हर आदमी है। लेकिन कुली बनने का मेरा एक उद्देश्य था कि मैं गोविंदा जी से काफ़ी प्रभावित हूँ और मैं उनको अपना आइडियल मानता हूँ, तो उनका मैं सिनेमा देखा था, लेकिन उस सिनेमा से हटके सिनेमा है। हमने नाम रखा है वो, लेकिन कुली बच्चन साहब भी बने हैं, लेकिन उन्होंने सामान का बोझ उठाया है, लेकिन मैंने इसमें उन बुज़ुर्गों का बोझ उठाया है जो जिनका कोई सहारा नहीं है, बेटा और बहू होते भी हुए भी वो वृद्धाश्रम में अपने जीवन को गुजारते हैं और अपनी खुशियों से दूर रहते हैं। मैंने उनका बोझ उठाया है और फिर उनको अपने बच्चों से मिलवाया है। तो जब एक समाज को आईना की ज़रूरत है, बस दिखाने वाला चाहिए, तो मेरी एक कोशिश है कि मैं आईना बनकर समाज को दिखाने का काम करूं। और मेरे डायरेक्टर लाल बाबू पंडित सुरेंद्र जी, उसमें जो कोई एक्टर लोग हैं आपके Kajal Raghwani जी, मैं और बहुत सारे एक्टर हैं, तो सबको दिल से thank you कि सबने बहुत अच्छा काम किया है। और वो अनाथ वृद्धाश्रम के बुज़ुर्गों ने बहुत अच्छा काम किया है।
तो और रियल हम लोगों ने अनाथ आश्रम से, वृद्धाश्रम से रियल बुजुर्गों को लाया था, जो अपने बच्चों से दूर हैं, जो उन खुशियों से दूर हैं, जो दीपावली की खुशी होती है, जो छठ की होती है, जो होली की होती है, जो त्यौहार होते हैं, वो अपने बच्चों से दूर रह के कैसे फील करते हैं। उन्होंने रियल काम किया क्योंकि वो फीलिंग उनके अंदर थे। ऐसा नहीं कि हम लोगों ने किसी एक्टर को इसमें प्रमोट किया, हमने वृद्धाश्रम को ही प्रमोट किया और वृद्धाश्रम के ही लोगों को लाया उस काम के लिए, ताकि उनको असली दर्द बच्चों से दूर रह के उनको जो दर्द महसूस होती है उस दर्द के पीड़ा को वो उस सिनेमा तक ले जाएं, ताकि उसको देखकर हर वो बच्चा, हर वो माँ, हर वो पोता अपने दादी अपने दादा से मिलने का काम करे और उनको भरपूर प्यार देने का काम करे।
खेसारी जी, ये जो अ, पिता माता-पिता और बच्चों का जो रिश्ता है, मेट्रो सिटीज़ में जिस तरह से हो गया है, जिस तरह का एहसास हो गया है कि अब रखना नहीं चाहते। रियल लाइफ में आपने कभी ऐसे कोई देखी है फैमिली?
देखिए, मैंने मैं जो वृद्धाश्रम से लोगों को कम से कम तीस पैंतीस लोगों से जो हम लोगों ने जिनके साथ काम किया, वो भी तो किसी के माँ बाप ही है। ऐसा नहीं है कि वह ऐसा होता नहीं है। आजकल जो सोसाइटी है, हो सकता है जो हमारे माँ बाप पुराने ख्यालात के हैं और वो सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं कर पाती है। उनको लगता है कि नहीं, हमारे बीच में रह के हमें डिस्टर्ब करते हैं, हमारी पर्सनल लाइफ को डिस्टर्ब करते हैं। लेकिन हमें सोचना चाहिए कि आज वो बुजुर्ग हो गए हैं और हम हम उनके बच्चे हैं, लेकिन हमारे भी तो बच्चे हैं और हम भी किसी दिन बुजुर्ग होंगे। और हमारे साथ उसमें एक डायलॉग बोलता है कि एक लड़का है जो बोलता है कि वो तो ऐसे ही करते हैं, उनका यही आदत है, अगर पैसा चाहिए तो बोलो मैं भेज देता हूँ, उनका दवा बीरो करा देना। तो उनका देहांत होता है। उन्होंने एक बात शब्द बोली और आज भी मेरे मन में है कि बेटा, मैं वो रो रहे थे तो मैं बोला आप चाचा रोते रो क्यों रहे हैं? तो उन्होंने एक बात बोली कि बेटा मैं बात इसलिए रो रहा हूँ कि मैं तो इस वृद्धाश्रम में अपने जीवन को काट लिया, पता नहीं मेरा बेटा ये समय और ये माहौल झेल पाएगा कि नहीं, मुझे इस बात की तकलीफ। वो आज भी मेरे मन में जहन में याद है कि एक माँ बाप वो मरते मरते भी वो वृद्धाश्रम में रह के भी अपने बच्चे के बारे में ही सोचता सोचते रहे वो, और वो गुजर जाते हैं। तो होता है हमारे माँ बाप हम हमें से दूर होके हमें लगता है कि नहीं हम अपनी बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं, लेकिन जितने कष्टों से हमारे माँ बाप हमें पैदा करते हैं, हमें पाल पोस के बड़ा करते हैं, हमारी हर खुशियों के लिए वो मरते हैं, हर खुशियों को अपने निछावर करके हमारी खुशी की पूर्ति करते हैं। तो हमारा भी फर्ज बनता है कि जब वो बुजुर्ग हो जाएं तो हम उनकी खुशी को ऐसे ही ख्याल रखें जिस तरह उन्होंने हमारे खुशी के लिए बचपन में ख्याल रखा था। लेकिन बहुत ऐसे कम लोग हैं, कुछ लोग हैं, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ कि पूरी समाज बुरी है, अपने माँ बाप को वृद्धाश्रम छोड़ देती है, लेकिन कुछ लोग हैं जो अमेरिका रहते हैं, लेकिन उनके माँ बाप की वो ख्याल रखने वाला कोई नहीं है, तो उनको वृद्धाश्रम लोग डाल देते हैं कि यहाँ पे उनका ख्याल और देखभाल अच्छे से होगा। लेकिन जो देखभाल अगर ऐसा ही हमारे माँ बाप ने ही किया होता कि नहीं हम अनाथ आश्रम में डाल देते हैं, शायद वहाँ पे मेरा बच्चा बड़ा अच्छा से रहेगा, तो शायद हमें तकलीफ होती। उसी तरह उस माँ बाप की खुशी है कि वो अपने बच्चे के साथ जितना खुशी मना सकते हैं वो वृद्धाश्रम में नहीं और किसी और के साथ नहीं।
फिल्म का नाम कुली नंबर वन रखने के पीछे यही रीज़न था कि आप पूरे वृद्धाश्रम का बोझ उठाते हैं, उन्हें प्रॉब्लम से दूर करते हैं?
यस, कुली नंबर वन में क्या बोला कि सामान उठाना ही कुली नम, कुली का काम नहीं है। एक जो दुनिया जिसको बोझ समझती है, आखिर हमें जो सामान भारी लगता है तभी तो हम कुली रखते हैं। तो दुनिया जिसको बोझ समझती है, कुछ लोग जो बोझ समझते हैं माँ बाप के प्यार को, माँ बाप के जीवन को, उन्हीं को एक रास्ता दिखाने का काम कर रहा हूँ मैं कुली नंबर वन बन के। तो कोशिश हमारी है कि अगर एक दो भी बच्चा अपने माता पिता को अगर वृद्धाश्रम से घर लाते हैं तो शायद उस सिनेमा बनाना मेरा सार्थक हो जाए।
अ, खेसारी जी, आप अपने माता पिता से कितने करीब हैं, क्योंकि आप भी बहुत अ, समय नहीं दे पाते हैं उनको, आप भी शूटिंग में काफ़ी व्यस्त रहते हैं।
मैं मम्मी पापा को अपने पास ही रखना चाहता हूँ, लेकिन उनकी उनका जो माहौल है, उनका माहौल गांव का है, उनको हमेशा गांव में रहना चाहिए, उनको गांव के लोगों से बात। और जिस शहर में मैं रहता हूँ, मुंबई शहर में, और मम्मी पापा आते हैं मेरे पाँच महीने के लिए, चार महीने के लिए, छः महीने के लिए आते हैं, रहते हैं। जब वो उनको लगता है कि नहीं मुझे गांव बाबू भेज दो अभी, क्योंकि हम थोड़ा सा उब गए हैं। होता क्या है कि यहाँ के माहौल, अब यहाँ टीवी ही एक आधार है, और बच्चे हमारे दोनों स्कूल चले जाते हैं, तो आते हैं फिर उनको ट्यूशन करना है, तो वो भी उनको टाइम नहीं दे पाते हैं। और मेरा हमेशा काम शूटिंग का होता है, तो अब टीवी देख देख कर वो खुद ही बोर हो जाते हैं। कभी कभी बोलता हूँ कि आप घूमने चले जाइए, <clears throat> कभी मुझे टाइम मिलता है तो मैं मम्मी पापा को लेकर जाता हूँ। मैं वो जब दूर जाते हैं तो मैं बहुत मिस करता हूँ कि मैं जब शाम को स्टूडियो से आता हूँ तो खाना खिलाना, पापा के पास रहना, पापा के बातों को सुनना, उनके अनुभव को ऑब्जर्व करना, तो वो एक अलग मज़ा रहता है कि मम्मी पापा के आशीर्वाद लेकर सुबह निकलना, वो एक अलग खुशी देती है। लेकिन मेरे मम्मी पापा देहात के हैं तो पुराने ख्यालात के हैं, तो वो आते हैं तीन चार पाँच महीना रहेंगे फिर चले जाते हैं। बोले कि दो तीन महीना, क्योंकि हम लोग सात भाई हैं, तो उनको बाकी बच्चों का भी ख्याल रहता है कि मैं तनी उसके पास जाना है, मुझे थोड़ा उसके पास घूमना है, उसके भी, भी बच्चों से, तो सबसे वो मिलते रहते हैं। तो उनका तीन चार महीना लग जाता है टूर में सब बच्चों से मिलने में। एक दो महीना गांव रहते हैं और उसके बाद आते हैं तो मेरे पास रहते हैं। तो हमेशा कोशिश रहती है कि मैं माँ बाप के साथ रहूं, लेकिन वो हमारा काम ही ऐसा है कि हम दुनिया के बेटे बन गए हैं, सिर्फ अपने माँ बाप के तो हैं नहीं। आज आज हमारे करोड़ों माँ बाप हैं जो हमारी जनता है, तो उनकी खुशी के लिए भी मुझे करना पड़ता है। तो कोशिश रहती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपने मम्मी पापा के साथ रहूं, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। मैं साल में बारह फिल्में तो नहीं, लेकिन अगर दस फिल्में करता हूं तो भी दस फिल्मों के लिए काम करना, एक्टिंग करना, फाइट करना, डांस करना, शो करना, एल्बम गाना, बहुत सारी चीज़ें होती है जो एक इंसान को करना पड़ता है, तो थोड़ा मेरे लिए टफ होता है। फिर भी मैं वक्त निकाल के मम्मी पापा से मिलते रहता हूँ और मम्मी पापा के पास रहने का काम करता हूँ।
ओके, अगर गानों की बात करें तो एक आप पे और काजल पे फिल्माया गया गाना है लाल चुनरी हरियर चुनरी, इस हाँ, वो बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ।
हाँ, ओढ़नी के रंग हरियर बतो।
तो शूट करते वक्त क्या था वो गाना आपको खुद इस फिल्म का क्या ऐसा लगता है कि वो इस यू एस पी होगी इस फिल्म की?
नहीं नहीं, उसमें सारे गाने बड़े अच्छे हैं। उसके म्यूजिक डायरेक्टर श्याम आज़ाद जो हैं, बड़े अच्छे से उन्होंने इस सिनेमा को प्रेजेंट किया है और गानों को प्रेजेंट किया है। और लाल बाबू जी गाने के साथ बहुत अच्छा शूट किए हैं। तो कोई लोकेशन ऐसा नहीं है कि उसमें बोरिंग लोकेशन है और रिपीटेशन लोकेशन है। हर लोकेशन को हम लोगों ने अलग अलग और रांची में शूट किया है, कुछ कुछ है कलकत्ता में शूट किया हम लोग। तो जिस चीज़ की जहाँ ज़रूरत थी वहाँ हम लोग शूट करने गए थे। और ओढ़नी के हर रंग हरियर बा लागे लाइन क्लियर बा, ये गाना एक अजीत हलचल हमारे दोस्त हैं, मित्र हैं, उन्होंने लिखा है और बड़ा प्यारा लिखा है उन्होंने। तो इसीलिए जो आज की सिनेमा जो होती है, लोगों को लगता है कि नहीं हम किस किस करेंगे तो सिनेमा हमारी चलेगी, हम स्मोच करेंगे तो सिनेमा चलेगी। तो ये घर घर में देखने वाली चीज़ है। गानों, जहाँ तक गाने के सवाल है तो हुड़दंग में लड़के बच्चे जब फालतू गाने होते हैं तो लोग देख लेते हैं, सुन लेते हैं, वो अलग मैटर हो गया कि ले, लेकिन ये तो परिवार की चीज़ें होती हैं जो घर में भी देखी जाती है, तो इस पे हमें कंट्रोल करना चाहिए। और जब से मैंने एक सिनेमा किया था मेहंदी लगा के रखना, तब से उसके बाद मैं जितना भी काम कर रहा हूँ, कोशिश हमारी यही रहती है कि समाज से जुड़ के समाज की भलाई जिसमें हो वही काम करे आदमी, सिर्फ अपनी खुशी के लिए नहीं, जिसमें लोगों की खुशी है वही हमारी सबसे बड़ी खुशी है।
मतलब कह सकते हैं कि Khesari Lal Yadav की किसी भी फिल्म में हमें किसिंग सीन और ऐसे सीन देखने को नहीं मिलते।
नहीं, कोशिश हमारी यही रहती है कि मैं अपने तरफ से तो कुछ ऐसा ना करूं जिससे लोगों को प्रॉब्लम हो, क्योंकि देखिए आज आइडियल है आदमी, आने वाला भविष्य है और बच्चे जो आने वाले हैं सब हम हम लोग को देख कर आगे बढ़ते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें अच्छा काम करना चाहिए जिससे आने वाली जो हमारी पीढ़ी हो वो कम से कम सुरक्षित रहे।
खेसारी जी, आप भोजपुरी के सुपरस्टार हैं, आप अच्छे से समझते हैं फिल्मों को। क्या आपको लगता है सीरियसली कि अगर ये चीज़ें फिल्मों में, Bhojpuri फिल्मों में नहीं डाले तो वो चलेंगी?
बिल्कुल चलेगी। ये बताइए कि हमारे कहने का मतलब कि जहाँ मंदिर है वहाँ बेस्या खाना भी होता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि लोग मंदिर जाना छोड़ देते हैं। उस भगवान में आस्था लोग जिसके, देखिए जिसको अच्छी चीज़ चाहिए वो तो अच्छी चीज़ें जरूर देखेगा, जिसको बुरी चीज़ चाहिए आप लाख मंदिर डाल दीजिए लेकिन वो अपनी जगह ढूंढ ही लेगा। तो हमारे कहने का मतलब कि जहाँ स्वीट मिलता है वहाँ तो मटन चिकन की भी दुकान होती है, लेकिन जिसको स्वीट खाना है वो तो स्वीट खाएगा। तो हमारी इच्छाएं के ऊपर होती है जो हम मनोरंजन किस टाइप के चाहते हैं। तो इसके लिए अच्छी चीज़ों के लिए खुद को भी बदलना ज़रूरी होता है। मैं और आम पब्लिक से भी कहूँगा कि आपको भी अगर अच्छी चीज़ चाहिए तो अच्छी चीज़ों के लिए बढ़ावा आप सबको देना पड़ेगा। आप देंगे तो शायद ये दुनिया हर आदमी और आने वाला भविष्य, अगर आप अच्छी चीज़ों का ज्ञान रखते हैं, आप रामायण महाभारत पढ़ेंगे तो वही चीज़ें आप अपने बच्चों में डाल सकते हैं, क्योंकि उसका ज्ञान आपको है।
अगर आप गलत चीज़ों पे ध्यान देंगे, गलत चीज़ें, गलत सिनेमा देखेंगे, गलत गाने सुनेंगे, गलत बातें सुनेंगे, तो आप वही ज्ञान अपने बच्चों में भी दे सकते हैं और देते हैं। तो मेरे कहने का मतलब कि हमारे अंदर जो होती है वही हम अपने बच्चों में देखते हैं और हम अपने बच्चों में डालने का काम करते हैं। तो हम रामायण पढ़ेंगे तो ऑफिशियली हम अपने बच्चों को रामायण की बातें बताएंगे, क्योंकि हमें वो जानकारी है। तो मैं चाहूँगा कि हर आदमी को बदलने की ज़रूरत है। सिर्फ मेरे बदलने से दुनिया नहीं बदलेगी, बस हमने कोशिश की है, बाकी देखिए कुछ तो कुछ तो अच्छा होगा ही।
ओके, लास्ट दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे अपनी फिल्म कुली नंबर वन के लिए?
कुली नंबर वन एक पारिवारिक फिल्म है और गाने सारे अच्छे हैं उसके, तो और एक समाज की आईना है कुली नंबर वन। तो मैं बस आप सबसे अपील करना चाहता हूँ कि अच्छी फिल्मों को अगर आप बढ़ावा देंगे तो हर आदमी अच्छा सिनेमा करेगा। और जो अश्लीलता की बातें हर मीडिया कर्मी आप लोग भी पूछते हैं, और जाहिर सी बात है आपको लगता है कि अश्लील है तो आप पूछते हैं, तो मैं आपको भी दोषी नहीं बना सकता। और हम कितनी सफाई देंगे, तो उसमें आप सबको यही करना है कि जो अच्छी सिनेमा हो, जो अच्छे मेकर हों, उनको और अच्छे हॉल में जाकर आप देखिए, ताकि बढ़ावा मिले और अच्छा सिनेमा हमारे प्रदेश को, हमारे भाषा को मिले। तो एक कुली नंबर वन जो सिनेमा है वो एक कुशल पारिवारिक और एक समाज की आईना है। तो मैं चाहता हूँ कि हर आदमी उस आईना में अपना चेहरा देखने का काम करेगा, तो ही वो आईना का रहने का मतलब समझ में आएगा, वरना नहीं समझ में आएगा।
Khesari Lal Yadav को डर लगता है बॉलीवुड के सलमान खान, शाहरुख खान के साथ हमेशा लड़ते रहते हैं, फिल्में रिलीज करते रहते हैं। बॉलीवुड के कैसे ऐसे बड़े बड़े हीरो होते हैं जो उन लोगों के सामने टकराते नहीं हैं, और आपकी फिल्म रिलीज हो रही है, भारत के सामने आ रही है।
अभी आपकी फिल्म जो रिलीज हो रही है वो भी सलमान की फिल्म के
देखिए, उनकी पब्लिक और हमारी पब्लिक सब एक है, जिसको जो पसंद है। मैं क्या बोला कि दुकानें तो मार्केट में बहुत होती है, लेकिन हर दुकान कहीं ना कहीं तो चलती ही है, लेकिन अब किस किस दुकान पे कितना भीड़ होता है ये प्रोडक्ट के ऊपर होता है कि हाँ किसके प्रोडक्ट कितने अच्छे हैं। तो हमने जो प्रोडक्ट दिया है, हमें आशा नहीं, पूर्ण पूर्ण विश्वास है कि हमने समाज से हटके और समाज के लिए एक आईना तैयार किया है। हो सकता है कि लोगों के लिए बाकी सिनेमा में मनोरंजन हो और आईना नहीं हो, वो सिनेमा हो, लेकिन एक समाज से जुड़ी हुई चीज़ें बहुत कम बनती है। तो सलमान खान से डरना क्या है मुझे, हमारी पब्लिक और हमारी जनता हमारे लिए भगवान है, और हमें जो प्यार करते हैं वो किसी के आने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सलमान जी अपने जगह पे कुशल हैं, मैं अपने जगह पे कुशल हूँ, बाकी हर आदमी अपने जगह पे कुशल है। और मुझे टिप्पणी करने का कोई हक नहीं है कि मैं सलमान से तकड़ा रहा हूँ, तकड़ाता कोई नहीं है। हर आदमी अपने चीज़ों को रखता है, जिसकी चीज़ें खूबसूरत होती है कहीं ना कहीं उसको उपलब्धि मिलती है और वो दुनिया में अपना नाम करता है।
Khesari Lal और सलमान खान के फैन इस बार लड़ते रहते सोशल मीडिया पे फिल्म को लेकर के।
नहीं नहीं मैं नहीं, देखिए मैं सबसे अपील करूंगा, आप सबसे अपील करूंगा कि जो सलमान भाई के सपोर्टर हैं, चाहे मेरे सपोर्टर हैं, जो भी मुझे, हम दोनों को प्यार करते हैं, हम दोनों आपके बेटे की तरह हैं आप, और आप लोग हमारे गार्जियन स्वरूप हैं। आप लोगों को जो अच्छा लगे, किसी के लिए किसी को गाली देने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आप लोग अपने स्टार के लिए किसी को गाली देकर अपना मुंह क्यों खराब करेंगे? क्योंकि आपको भी कभी ना कभी इस जगह पे आना है, आपको भी समाज से जुड़ना है, तो कल चल के आपको ये ना लगे कि मैंने किसी को गाली दी। तो मैं यही कहूँगा कि आपको किसी को गाली देने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो अच्छा लगता है, आपका भाई, आपका बेटा खेसारी या सलमान भाई, जो अच्छा लगता है, बशर्ते मैं यही कहूँगा कि जो समाज से जुड़ी हुई चीज़ होती है उसको आने वाली पीढ़ी को आप बताने की कोशिश करेंगे तभी जब आप उस सिनेमा को देखेंगे, आप उस रामायण को पढ़ेंगे, आप उस गीता से जुड़े रहेंगे, तो अच्छी चीज़ों को बढ़ावा देंगे, तो शायद हर आदमी गीता बेचने का काम करेगा। और नहीं तो फालतू की सरल सलील तो बिकता ही है, तो उसमें तो क्या करिएगा, उसमें तो बहुत सारे पोस्टर होते हैं, तो आप खरीदिए तो आप अपने बच्चों को क्या बताइएगा, बेटा मैंने पूरे जीवन सरल सलील पढ़ा है, ऐसा नहीं। ठीक बोला हूँ ना, सरल सलील।
इस बार मायापुरी में फ्रंट पेज में आप थे।
मायापुरी
हाँ, फ्रंट पेज में छपे हुए थे।
कौन, दिल्ली वाला मायापुरी?
हाँ,
अच्छा, कोई पत्र पत्रिका है?
पत्रिका जी, मैगजीन।
पत्रिका है।
मायापुरी।
हाँ, तो हम लोगों को कहाँ टाइम मिलता है, कौन पुरी कहाँ पुरी।
अच्छा खेसारी जी, हर बार क्या होता है, अभी ऐसा लग रहा है कि खेसारी जी एकदम फूक फूक के कदम रख रहे हैं। इस बार प्रचार करके आए अ, अपना इलेक्शन के टाइम भी कोई कंट्रोवर्सी नहीं, कुछ नहीं। इस बार कोई प्रॉब्लम नहीं, वरना हर कहीं भी कुछ जाते हैं तो कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सी हो ही जाती है। इस बार मतलब समझ लिया है कि हम एकदम फूक फूक के कदम रख।
नहीं हुआ था, नहीं नहीं नहीं, ये होता है, ऐसा नहीं कि कंट्रोवर्सी खेसारी, जहाँ खेसारी का मतलब ही कंट्रोवर्सी है। मेरे कहने का मतलब देखिए होता क्या है, मैं अपने फैन से भी और बाकी भी जितनी ऑडियंस है, करोड़ों जनता से बोलना चाहता हूँ, प्रचार करना वो अलग मैटर हो गया। आज कोको कोला का प्रचार विराट कोहली करते हैं या किसी पार्टी के ही करते हैं या किसी भी चीज़ के करते हैं, तो एक वस्तु हो गया जिसका हम प्रचार कर रहे हैं। हम स्टार हैं, लोगों के नज़र में, लोगों के प्यार में हैं, तो लोग बुलाना चाहता है। और कोई भी नेता, कोई भी नेता अगर हमें बुलाता है तो हमें इसीलिए बुलाता है कि हम पब्लिक के दिल में है और हमें देखने के लिए पब्लिक आएगी और वो अपनी बातों को रखता है। तो हम किसी पार्टी के नहीं हैं, हमारी पार्टी और हमारा चुनाव चिन्ह जो है वो हमारी जनता है। और सबसे बड़ी चीज़, एक आदमी कोई जाता है अगर राजनीति में तो किस लिए जाता है? मान मर्यादा, प्रतिष्ठा और पैसा, यही होता है ना, बाकी किसी चीज़ के लिए तो जाता नहीं है। समाज सेवा करना हो तो इंसान राजनीति से दूर होके भी कर सकता है। मदर टेरेसा तो कहीं नेता नहीं थी, कोई नेता नहीं थी वो, उनका कोई पार्टी नहीं था, लेकिन उन्होंने समाज का एक आईना बनकर लोगों का चेहरा दिखाया। तो आपके अंदर सोशल काम करना है तो ऐसा नहीं है कि आप राजनीति में जाकर, क्योंकि आप किस पार्टी को सपोर्ट करिएगा। मेरे मैंने सोचा था कि मैं ठीक है, मेरा काम था एक प्रचार करना, अगर किसी से व्यक्तिगत मेरा रिलेशन है तो मैं उसको भी नहीं छोड़ सकता, चाहे वो किसी पार्टी से हो। उस पार्टी से मुझे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन मुझे लेना देना उस व्यक्ति से है जो व्यक्ति कभी मेरे जीवन में मेरे हर चीज़ों पे अमल किया है, मुझे हेल्प किया है, तो मुझे उसके लिए जाना चाहिए। उसमें आम जनता भी हो सकती है कि मैं जनता के लिए भी अगर किसी को प्रॉब्लम होता है तो मैं उस जनता के लिए भी जाता हूँ, जबकि मेरा उससे कोई रिश्ता नहीं होता है, एक व्यक्तिगत रिश्ता होता है इंसानियत का। तो मैं किसी पार्टी का नहीं हूँ और ना ही मैंने कोई पार्टी ज्वाइन की है। हाँ, सपोर्ट करना मेरे मन में आता है कि मैं इनको सपोर्ट करना चाहता हूँ तो होता है, तो ये सबके मन में है। अगर आपके मन में आ सकता है कि आप ए, ममता बनर्जी को सपोर्ट करें, तो मेरे मन में भी तो आ सकता है कि मैं लालू जी को सपोर्ट करूं, मैं मोदी जी को सपोर्ट करूं, मैं राहुल जी को सपोर्ट करूं। तो ये सबकी मन की बातें हैं। आपको जिलेबी खाना है तो आप जिलेबी खा सकते हो, लेकिन मुझे जिलेबी खाना है तो मैं क्यों नहीं खा सकता? मैं भी एक आम इंसान हूँ और मेरा भी हक है कि मैं कुछ सोच सकूं और मैं अपने मन की बातें दुनिया से बोल सकूं। तो मेरे लिए मेरी जनता ही मेरी पार्टी है। चुनाव आने में मैं किसी का प्रचार करूं वो अलग विधा हो गया, लेकिन मैं किसी की ज्वाइन करके प्रचार तो नहीं कर सकता।
खेसारी जी, अभी आपने एक ऐड किया है काजल के साथ हेयर कलर का, सिर्फ पूछना है कि जब भी एडवर्टीजमेंट करते हैं किसी भी चीज़ का तो आप पहले उसका सही या गलत देखते हैं या सिर्फ ऐड मिला है इसलिए कर, वो यूजफुल है लोगों के लिए नहीं?
हाँ। नहीं, मैं मैं दो मैं दस दिन पहले उसको मंगाया था। पहले मैंने अपने बालों में लगाया, मैंने काजल जी को भी बोला कि देखिए ऐड कर रही है, इसको पहले यूज करिए, क्योंकि हम आज आइडियल हैं दुनिया के और प्यार करते हैं, दुनिया प्यार करती है, हम जो बोलते हैं वो दुनिया मान लेती है। तो मैं चाहता हूं कि पहले हम यूज करेंगे भाई, अगर ये अच्छा होगा तो मैं इसको प्रचार कर पाऊंगा, वरना क्योंकि मैं अपनी अभी तक पहला ऐड किया मैंने, अभी तक मैंने कोई ऐड ही नहीं किया, क्योंकि मुझे विश्वास किसी पे नहीं होता। एक सीमेंट का ऐड आया था तो मैं बोला कि काम करो, तीन सौ बोरा मेरे पहले घर पे भेजवाओ, पहले मैं घर बनाऊंगा, घर बना के जब देखूंगा जो छः साल तक ठीक चल रहा है तो छः साल बाद करूंगा। तो बोले कि भर सरी तो ज़्यादा महंगा हो जाएगा, हम तो रहने दो, मैं नहीं करूंगा। तो कितने लोग तो ऐसे भाग जाते हैं, जब बताइए रड का होगा तो खेसारी रड मंगा लेगा, पता चलेगा जब दस क्विंटल रडे मंगा लिया। तो पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। तो मैं कोशिश करता हूँ कि जितने भी ऐड वाले हैं पहले इस्तेमाल करने के लिए छः महीने मुझे दो भाई, उसके बाद मैं जानूंगा जी हाँ इसका माइनस और प्लस क्या है। तो हम लोगों ने वो गोदरेज का था,
नूपुर महल।
नूपुर हिना कलर कुछ ऐसा ही था ना नूपुर का, तो तो उसी का बाल था, देखिए मेरा उसी से डाई हुआ है।
हाँ।
तो काले बाल और मजबूत भी हो गया है मेरा, हाँ?
अच्छा, ये काले बाल उसी से अच्छा, जहर नहीं रहा है। झड़ना बंद हो गया।
नहीं, झरना बंद हो गया। मैं सच में गॉड कसम झूठ नहीं बोलूंगा, इसलिए नहीं कि मैं प्रचार किया हूं इसलिए बोल रहा हूं। सच में मेरा बाल पहले बहुत मुलायम थे, जिस दिन से वो लगाया हूं तो उस दिन से थोड़ा थोड़ा मोटा हो गया है, और मोटा और झड़े झड़ भी नहीं रहा है। नहीं तो पहले नहाता था तो बहुत ज्यादा झड़ता था। तो है वो काम की चीजें है, उसको हम लोग यूज कर सकते हैं। मैं भी अपील करूंगा कि आप भी यूज करिएगा, तो जो बाल झड़ रहे हैं वो बंद हो जाएंगे, उगेंगे तो नहीं लेकिन जो झड़ रहे हैं वो बंद हो जाएंगे, और अच्छा है वो। और काजल ने भी बताया कि बहुत अच्छा है, मेरा भी बाल झड़ना बंद हो गया। तो तभी तो हम जब यूज किए तभी जाके हम एडवर्टाइज किए।
खेसारी जी, आपकी जो बबली है रितु से जानलेवा जानलेवा हमला हुआ था, कुछ कहना चाहेंगे?
हमला हुआ था शूटिंग के दौरान।
मैं रितु जी को मैं जिस दिन हुआ था उस दिन मैंने फ़ोन किया था, तो उन्होंने बोला कि नहीं कुछ, क्योंकि मैं अपने लड़कों को भी भेजा था वहाँ के, एक बार जाकर देखो अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप लोग देख लेना। तो मेरे कुछ लोग गए थे गाड़ी उड़ी लेके, लेकिन ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं था उसमें। वो मैं देखिए होता क्या है, दीवानगी होती है, मैं उसको भी बुरा नहीं बोल सकता। रितु एक कुशल अभिनेत्री है और रितु मेरे बहुत अच्छी मित्र हैं, दोस्त हैं वो, और रितु का नेचर बहुत अच्छा है। तो होता क्या है ना कि अगर हम किसी से बात कर लेते हैं, अगर अच्छे से बात कर लेते हैं, या फ़ोन पे हो या ऐसे भी टॉकिंग हो, तो अच्छे से बात। और सुनिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि वो भी एक पत्रकार था, जिसने, हाँ आप ही लोगों के बिरादरी का आदमी था वो, और वो पत्रकार था, वो कितने बार इंटरव्यू भी रितु जी का ले चुका है। तो मैं, चलिए अच्छी बात है, लेकिन मैं सबसे रिक्वेस्ट यही कर सकता हूँ कि सबके अपने जीवन है और ज़बरदस्ती से कुछ नहीं मिलता है। और रितु भी किसी की बेटी है, किसी की बहन है, वो भी किसी की अमानत है, किसी का वो बीबी बन सकती हैं, आने वाला उनका भी कोई जीवन साथी होगा। तो ज़बरदस्ती कोई रिश्ते नहीं बनते। आप प्यार से रिश्ते नहीं बना सकते तो ज़बरदस्ती तो यहाँ अपनों से रिश्ते नहीं बनते हैं, तो फिर तो वो बहुत दूर की एक अभिनेत्री है बेचारी। तो मैं हर उस फैन से यही बोलना चाहूँगा कि आपके जीवन में भी कोई आएगा और ज़बरदस्ती चीज़ों को करने का कोई मतलब नहीं है। मैंने कुली नंबर में वही दर्शाया है कि प्यार ज़बरदस्ती नहीं होता है, लेकिन कुछ हक ऐसे होते हैं कि उसको छीनना पड़ता है। जैसे हमारे माँ बाप होते हैं, हमारे प्यार के लिए इतने कुछ करते हैं, लेकिन जब वह बुजुर्ग हो जाते हैं और वो कुछ मांगते हैं तो हमें लगता है, जब हम दस रुपए के लिए जिद करते हैं तो मम्मी पापा अपना कपड़ा नहीं खरीदते, लेकिन हमारी खुशियों के लिए वो दस रुपये निकालते हैं। लेकिन जब वही बुजुर्ग हो जाते हैं और दस रुपये मांगते हैं तो हमें लगता है कि जहर इनको लाकर क्यों ना दे दूँ। कुछ लोगों को ये गलत है। इसीलिए हर माँ बाप एक छेनी हथौड़ी की तरह होते हैं, जो कि उनकी चोट जब होती है तो एक पत्थर भी भगवान का स्वरूप हो जाता है। तो प्लीज़ मैं आप सबसे रिक्वेस्ट यही करूंगा कि अपने माँ बाप को कभी तकलीफ मत दीजिए। एक माँ जब हमें पैदा करती है तो अपनी सुंदरता का कभी मोह नहीं करती, लेकिन जब हम एक सुंदर बीवी पा जाते हैं तो हम उसी माँ बाप को छोड़ देते हैं। तो हमें ये ज़रूरी है कि उस माँ बाप के हमेशा ख्याल रखना चाहिए जिस माँ बाप ने हमें पाल पोस के बड़ा किया और हमारी वो अपनी खुशी हमारी खुशियों में देखें, तो इसकी ज़रूरत है। और वही एक कुली नंबर वन सिनेमा है। तो मैं चाहूँगा कि मैं हर उस जनता से अपील करना चाहूँगा, और ये पूरे ऑल ओवर इंडिया शायद रिलीज हो रही है कुली नंबर वन, तो मैं अपील करना चाहता हूँ कि एक अच्छी सिनेमा को आप लोग बढ़ावा देंगे तो कोशिश हमारी रहेगी कि आने वाला भविष्य हमारा उज्जवल होगा और आने वाले भविष्य में अच्छे अच्छे सिनेमा बनेंगे। अगर मैं अच्छा सिनेमा नहीं करता तो आप मेरा भी सिनेमा मत देखिए, अच्छी गाने नहीं गाता तो आप मेरा भी मत देखिए। तो अगर बुरी चीज़ों को देखना बंद करेंगे, सुनना बंद करेंगे, तो बुराई अपने आप खत्म हो जाएगी। रास्तों को ख़त्म करने की ज़रूरत नहीं है, रास्ते तो बनते ही रहते हैं, बस आप उस पर गाड़ी कौन सा चला रहे हैं और कौन गाड़ी को चलते हुए देखना चाहते हैं, ये इम्पोर्टेंट है। तो हमारे लिए वो ज़रूरी है कि हम रास्ता तो वही है, मनोरंजन का रास्ता वही है, लेकिन हम इस पे चाहते हैं कि इस पे फूल बरसे, यहाँ कांटे नहीं बिछे। कोशिश हमारी यही होनी चाहिए।
खेसारी जी, ईद आ रहा है, कुछ शुभकामनाएं दीजिए।
बस ईद के लिए जितने भी इरादे रोज़ बनते हैं बनकर टूट जाते हैं, अजमेर वही जाते हैं जिसे ख्वाजा बुलाते हैं। तो मैं बस जितने भी हमारे मुस्लिम भाई हैं और जो भी हिंदू भाई भी हैं जो ईद में बड़ा पार्टिसिपेट करते हैं, तो मैं सबसे बोलूँगा कि ईद की ढेर सारी शुभकामनाएं। और मेरे भी बहुत सारे मित्र हैं जो मुस्लिम धर्म से हैं, जिनके घर में जाता हूँ आता हूँ और ईद की खुशियाँ मनाता हूँ, वो भी हमारे घर में होली और छठ में आते हैं। तो मैं ईद की ढेर सारी शुभकामना आप सब मुसलमान भाइयों की कि ऐसे ही खुशहाल अपने जीवन को चलाइए और विवादों में रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब आपस में भाई भाई। तो हमारे भाईचारा का इंडिया में जो रिवाज है वो मुझे लगता है कि इस दुनिया के किसी कोने में नहीं है, जो हम अपने एक दूसरे को बस कुछ राजनीति मुद्दे आते हैं तो वहाँ पे हम लोग किसी और के झंडा लेकर घूमने लगते हैं, ये गलत है। हम नौकरी करेंगे, हम मेहनत करेंगे तो ही दो रोटी का मालिक बनेंगे। हमारे घर का रोजी रोटी कोई नेता नहीं चला सकता है। हमें मेहनत करना है, चाहे वो मोदी जी की सरकार हो या लालू जी की सरकार हो या राहुल जी की सरकार हो या नीतीश जी की सरकार हो या ममता जी की या अखिलेश जी की, किसी की भी सरकार हो, जब तक हम मेहनत नहीं करेंगे दो वक्त की रोटी हमारे बच्चों को नहीं मिल सकती है। तो हम ज़्यादा किसी के पीछे झंडा लेकर और खुद की जान को दाव पे लगाकर और किसी के लिए हम जान दे दे और हमारे आगे पीछे जो हमारे बच्चे हैं, हमारी माँ है, हमारी बहन है, हमारी बीवी है, उनका भी हमें ख्याल आना चाहिए। तो आप मेहनत करिए, अच्छाई के साथ रहिए, क्योंकि अच्छाई के साथ आप रहेंगे तो आपका बच्चा भी कहीं ना कहीं कल चल के उस अच्छाई के साथ ही रहेगा। तो मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि जीवन में आगे बढ़ने के लिए किसी की सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, खुद को मजबूत होने की ज़रूरत है।
मोदी जी को शुभकामनाएं दीजिएगा, मनोज जी को और रवि जी को।
बिल्कुल, मैं देखिए इंडस्ट्री को एक नया आयाम मिला है और कोई तो समझा है। मोदी जी को मैं दिल से प्यार इसीलिए करता हूं कि उन्होंने कम से कम हमारे कलाकारों को नहीं तो हम लोगों को तो लोग सिर्फ नचनिया बजनिया ही समझते हैं, और हम कृष्ण के वंशज हैं, तो कृष्ण भी गोपियों के साथ बहुत रासलीला किए। और हमारे कहने का मतलब कि कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर हम संगीत, हम दुनिया के दिल की बातें जानते हैं। एक देखिए, अच्छा अभिनेता नेता अच्छा कैसे बन सकता है, इसलिए बनता है कि वो हर दुनिया के दिल की बातें जानता है। और रवि जी कुशल अभिनेता भी हैं और कुशल नेता भी हो सकते हैं और हो रहे हैं। मेरे दिनेश भैया के साथ भी शुभकामना है, वो भी बीजेपी के एक अच्छे उम्मीदवार हैं। मनोज भैया जो आने वाला भविष्य दिल्ली के मुख्यमंत्री का पूरी दुनिया देख रही है, और हम उत्तर भारतीयों के लिए और हमारे Bihar, यूपी और पूर्वांचल के लिए तो बड़ी खुशी की बात है कि एक Bihar का मिट्टी का आदमी अगर कल चल के दिल्ली का मुख्यमंत्री बनता है तो उससे बड़ी खुशी क्या हो सकती है हमारे लिए। वहाँ कोई पार्टी की बात नहीं है, एक व्यक्तिगत उस Bihar की बात है कि एक Bihar का आदमी जब चांद पे जाता है तो हमें खुशी होती है ना, तो एक Bihar का भी आदमी जब मुख्यमंत्री के पद पे बैठेगा तो हमें खुशी होगी, चाहे वो किसी पार्टी से हो, हमें उस Bihar से मतलब है जहाँ का वो बेटा है। तो और पवन भैया का भी शुभकामना है कि वो भी बीजेपी को बहुत प्रचार किए, वो ब्रांड एम्बेसडर रहे। तो मैं इन चारों कलाकारों के लिए जो मेरे आदर्श रह चुके हैं और इन सारे आदर्शों का बस मैं शुभकामना दूंगा कि आने वाला भविष्य में ये अपने जीवन को ऐसे ही जिस तरह सेवा जनता का किए उसी तरह सेवा ये हमारे जनता का नेता बन के करें, जो कि अभिनेता बनकर इन्होंने किया, अब नेता बन के करें, लोगों के दुख में रहें। अब इनको पैसे की ज़रूरत नहीं है, अब तो इनको सेवा करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे जब रहते थे तो मनोरंजन में इनको वक्त नहीं मिलता था किसी के दुख में जाने के लिए, लेकिन वहाँ वो दुख के लिए ही गए हैं कि अगर किसी को दुख हो तो वहाँ उस जगह पे उनको शामिल होना है। तो शायद मुझे ये आशा है, आशा नहीं विश्वास है कि जिस तरह इन लोगों ने अपने जीवन के अभिनेता के पड़ाव में इन्होंने बहुत कुछ दिया है Bhojpuri इंडस्ट्री को और इस देश को, उसी तरह शायद नेता के भी जीवन में इन लोगों ये लोग बहुत अच्छा कुछ करेंगे। और मेरी शुभकामना भी है इन चारों के साथ और पूरे भाजपा के साथ और जितनी भी पार्टियां धरती पे सबके साथ। भाई मैं कंट्रोवर्सी नहीं करना चाहता, भाजपा के साथ भी है, कांग्रेस के भी साथ भी है, और है लालू जी के भी साथ है, नीतीश जी के भी साथ है, ममता दीदी के भी साथ है और अखिलेश जी के भी साथ है। जानता ही नहीं लोगों को, बाकी राज्य का नहीं।
के, केजरीवाल साथ नहीं है।
केजरीवाल जी भी बहुत अच्छे आदमी हैं। <laughs> भाई देखिए, हम प्रचार सबका करना क, मिलेगा तो करेंगे, जाएंगे आएंगे हम लोगों से। मेरे कहने से देखिए, आपको पता है जी आपको क्या खाना है, मेरे कहने से
खेसारी जी, ये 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 न्यूज़ आई थी, पता नहीं कितनी सही, कि बहुत इंडस्ट्री के ही बहुत सारे लोगों ने फोर्स किया था इस प्रचार को करने के लिए।
नहीं नहीं, मेरे पास किसी का फोर्स नहीं आया था कि आप किसी का प्रचार करिए, ऐसा कुछ नहीं था। मैं मेरे पास मनोज जी मनोज भैया का कॉल आया था कि बाबू मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, तो मैं शूटिंग कर रहा था चेन्नई में, तो वहां से मैं वापस आया, मैं बोला कि ठीक है भैया मैं आ रहा हूँ, तो उन्होंने याद किया मुझे, तो मैं गया। और मैं सबसे बोल रहा हूँ कि जो भी मुझे अगर जिससे व्यक्तिगत मेरा रिलेशन है बोलेगा जी आप आओ बाबू, तो मैं आऊंगा। वो मेरे लिए पार्टी अहमियत नहीं रखता है कि आप किस पार्टी से हैं, आपसे मेरा रिलेशन है तो मैं जाऊंगा। मैं क्या बोला कि मैं सोशल इतने बच्चों को गोद लिया हूं, मैं वृद्धाश्रम में जाके फल बांटता हूं, तो उससे मेरा क्या रिश्ता है? मेरा कोई रिश्ता नहीं। मैं जब जरूरत पड़ता है तो लोगों का घर जलता है तो उस घर में पैसे देता हूं, उनसे मेरा क्या रिलेशन है, उनसे मेरा क्या रिश्ता है? वो किस पार्टी के आदमी है? वो किसी पार्टी के आदमी नहीं है। <clears throat> हमारे कहने का मतलब कि आज मेरे पापा कांग्रेस में चले जाएंगे तो मैं, मेरे लिए कांग्रेस दुश्मन हो सकता है, लेकिन मेरे पापा तो दुश्मन नहीं है ना, तो मैं उनके लिए तो जाऊंगा ही जाऊंगा। तो दुनिया में अब लोग उसको राजनीति मोड़ देते हैं, तो उसके लिए मैं देखिए क्या मैं बोल बोल सकता हूँ। आप अपने मन से दाल भात खा सकते हैं और मुझे दाल भात खाने का मन करेगा तो मेरे मुंह पर जाबी लगाएंगे। सबके अपने मर्जी होती है, सबके अपने मन होते हैं। जो आजाद है इस आजाद जिंदगी में, हाँ आपके लिए कुछ हम गलत नहीं बोलेंगे, लेकिन मैं अगर किसी से व्यक्तिगत मेरी मोहब्बत है, किसी पार्टी अगर मुझे कोई ब्रांड एम्बेसडर बनाता है कि सारी आपको ब्रांड एम्बेसडर मेरा करना है, तो मैं जाके करता हूँ। वो मेरा काम है कि चलो भाई इनको मेरी पब्लिक की जरूरत है और पब्लिक मुझे दिल से प्यार करती है। मैं किसी को जिताने और हराने के लिए नहीं जाता हूँ, मैं एक सपोर्ट के आधार पे जाता हूँ। जैसे पैंट पहनने के बाद टी शर्ट की जरूरत होती है तो उसके सारी टी शर्ट है जो, तो टी शर्ट की जरूरत है, लोग कहते हैं कि खेसारी आओ पहनना है तुम्हें, मैं चला जाता हूँ। वो चाहे गरीब हो, एक गरीब आदमी के लिए भी मैं जाता हूँ, एक अमीर के लिए भी जाता हूँ, वो मेरा काम है। और देखिए कोई भी आदमी मान मर्यादा प्रतिष्ठा के लिए कोई पार्टी ज्वाइन करता है या नेता नेता के नगरी में जाना चाहता है, लेकिन आज मुझे लोगों का प्यार भी मिल रहा है, मुझे शोहरत भी मिल रही है, दो पैसे भी कमा रहा हूँ और लोगों में मान सम्मान भी बहुत बड़ा मिल रहा है। आज मुझे किसी पार्टी से जोड़कर मैं किसी से जुड़ जाऊंगा तो शायद बहुत सारी विवादों से घेरा जाऊंगा। आज मैं पान खा के कहीं थूक, ऐसा नहीं कि मैं रोड पे थूकता हूँ, उसके लिए डस्टबिन में ही थूकता हूँ। स्वच्छ भारत बनाना है तो मुझे भी ये फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन मैं अगर पान खा के उस कचरे के डब्बा में भी थूकूंगा ना, अरे यार इस पार्टी का आदमी तो पान खा के दिन रात घूमता रहता है। आज तो मुझे इस बात की रोक नहीं है ना कि खेसारी तुम पान क्यों खाते हो।
खेसारी जी, एक लास्ट सवाल। आ, अभी आपने जैसे कहा कि दिनेश भैया ने भी बहुत मेहनत की, बहुत किया, अ, रवि जी ने भी। इन, इन प्रचार प्रसार के दौरान जब ये जंग चल रही थी, अ, चुनावी जंग, उस वक्त दिनेश जी ने एक कमेंट किया था कि, अ, मुझे कोई हरा नहीं सकता, मैं तो भगवान का लिखा भी, अ, मिटा सकता हूँ। ये आपने भी सुना होगा, ये हर जगह इस वक्त चल रहा है।
हाँ मैंने सुना था। देखिए
तो आप, आप इस कमेंट पे क्या कहना चाहेंगे?
देखिए हमारे कहने का मतलब कि देखिए एक कॉन्फिडेंस होती है और उनका एक कॉन्फिडेंस था क्योंकि जनता के प्रति उनका प्यार बहुत बड़ा है। और दिनेश भैया जब तक रहे Bhojpuri इंडस्ट्री में, अभी भी हैं, और उन्होंने बहुत सारी चीज़ें मैंने किसी का दिल नहीं दुखाया उन्होंने, और कभी अशब्द बातें किसी से नहीं बोली। भगवान का लिखा देखिए मैं क्या बोलता हूँ कि रेखा जो होती है ना, रेखा में नहीं लिखा रहता है कि आप प्रधानमंत्री बनेंगे। आपकी मेहनत, आपकी लगन, एक चाय बेचने वाला नरेंद्र मोदी बन सकता है, एक साधु आदमी आज एक मंत्रालय मिल गया वो सारंगी जी को। मैंने सुना, मुझे मैं कल बैठकर भावुक हो गया उनकी चीज़ों को देख के। तो आज जो भी चीज़ें हैं, और जब हम गरीब थे, जब मैं लिट्टी बेचता था, तो दुनिया के नज़र में मेरी अहमियत क्या होगी कि अरे यार ये स्टार थोड़ी बन सकता है, ये फालतू चीज़ें गा रहा है, दो हज़ार की कर रहा है चीज़ें। तो दुनिया के नज़र में मेरी अहमियत बड़ी नीची थी, लेकिन मैंने कोशिश की तो मैं यहाँ तक पहुँचा, लोगों के दिल में पहुँचा, लोगों के दिमाग में पहुँचा, लोगों के घर में पहुँचा, पूरे शहर में पहुँचा, एक परमाणु बम की तरफ हटा मैं। तो लोगों को ये लगता है कि बारूद अगर इतना है तो ये बड़ा नहीं हो सकता, लेकिन वही बारूद छोटी जगह पे अगर फट जाता है तो नुकसान करके जाता है। तो वो आपके उनका एक कॉन्फिडेंस था। और मैंने एक चीज़ देखा था कि वो उनका कहना यह था कि वो सच्चाई के साथ हैं तो उनको कोई नहीं हरा सकता, क्योंकि झूठ बोलने वाले को कोई हरा सकता है, जो सच्चे लोगों के साथ हैं उनको कौन हरा सकता है। तो उनका कहना ये था। अब, अब उसको प्रेजेंट, अब भगवान का रेखा को तो मैं भी नहीं मिटा सकता, मैं भी तो ईश्वर का ही दिया वरदान हूँ। ऐसा नहीं कि भगवान का लिखा मैं मिटा सकूं। मैं चाहे जितना भी मेहनत करूं, जो मेरे किस्मत में लिखा है वो तो मुझे मिलेगा। अगर मुझे स्टार बनना था तो मैं मेहनत, ठीक है, मेहनत जरूरी है, संघर्ष आप करेंगे तो कुछ भी पॉसिबल है, लेकिन मेरे कहने का मतलब ये नहीं जितना पॉसिबल है उतना ही संघर्ष आपको मिलेगा करने के लिए। मुझे संघर्ष मिला है कि खेसारी तुम आ, मैं लिट्टी बेचता था तो मुझे ईश्वर चाहता तो मुझे लिट्टी का ब्रांड एम्बेसडर बना देता ना, मेरे बहुत सारे लिट्टी के ब्रांड होते, लेकिन नहीं, ईश्वर को मुझे कहीं और भेजना था तो वो उनके मेरे किस्मत में वो चीज़ें थी, तो किस्मत के लिखा तो मैं नहीं मिटा सकता। हो सकता है आदमी जब बातें करता है तो कुछ बुला जाता है, तो उसके लिए ये जितनी भी जनता है सब आप लोग गार्जियन हैं, आप लोग पिता तुल्य हैं। अगर बेटा इतनी सारी अच्छाई किया है और आपने प्यार दिया है, तो अगर एक बातें उनके मुंह से निकल गई होगी तो उसके लिए बिल्कुल आप लोग क्षमा करिएगा। मैं सॉरी बोलता हूँ, मैं माफ़ी मांगता हूँ कि वो मेरे बड़े भाई हैं, गार्जियन हैं, और आप लोग भी मेरे भगवान की तरह हैं। तो अगर उस भाई से एक हो सकता है जुबान से फिसल गई होगी, निकल गया होगा, तो हर आदमी से कुछ ना कुछ आदमी जब बोलता है, मैं ही बोल रहा हूँ तो सारी बातें अच्छी थोड़ी बोल रहा हूँ, मैं सबके लिए थोड़ी बोल रहा हूँ, कहीं ना कहीं कोई बातें ऐसी निकल गई होगी मेरे जुबान से, किसी को गलत लग जाएगी, तो मैं उसके लिए भी सॉरी बोलता हूँ। आजकल पहले मैं बड़ा फनी करता था, आजकल बहुत चुप हो गया हूँ, इसलिए कंट्रोवर्सी बहुत होता है मेरे लिए, तो इसलिए थोड़ा सा दिक्कत महसूस होता है कि खेसारी कुछ भी बोल देता है, इसलिए पहले धड़ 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 बोलता था, अब कम कर दिया हूँ, तनी सोच सोच के बोलना पड़ता है कि नहीं किसको कौन सी बातें लग गई, क्योंकि अब थोड़ा सा पहले नादानी थी, अब समाज में रहते रहते और लोगों का प्यार पाते पाते, और मुझे भी कम गाली थोड़ी मिली है। अब जब मैं गया था दिन मनोज जी के प्रचार करने के लिए तो मुझे भी गालियाँ मिली है, लेकिन क्या मतलब, आज हमारे पापा आज हमें दो पैसे नहीं दे रहे हैं तो हम उनको गाली थोड़ी देंगे।
इंतज़ार करेंगे ना कि मेरा पापा आगे मुझे क्या, मेरी किस्मत मेरे लिए क्या करते हैं। अगर कोई बेटा किसी बाप को अगर ज़रूरत की चीज़ आज नहीं दे रहा है तो इंतज़ार करिए ना, कल तो देगा ना आपके लिए। उसके लिए आप अपने बाप को गाली तो नहीं देगा ना कोई, अपने बेटा को गाली तो नहीं देगा ना कोई बाप। तो ये हमारे पिता की तरह है और इनको मारने का भी हक है, खेसारी को गाली देने का भी हक है। और जनता जो होती है ईश्वर के स्वरूप होती है, एक छोटे से मंदिर को भी बड़ा बना देती है जब वो लाइन लगाकर पूजा करती है, और बड़े मंदिर को भी कोई नहीं देखता है जब जनता का प्यार उस मंदिर को। तो भगवान को भी जरूरत जनता को होती है अपने आप को बड़ा करने के लिए। तो ये जनता जो है साक्षात ईश्वर है और ईश्वर जो बोल रहा है वही आपकी दुनिया है। तो हमें हर आदमी को आज देखिए फेसबुक पे बहुत सारी चीज़ें होती है, तो जिसके पास वक्त है, जिसके पास कोई काम धंधा नहीं है, वो पूरे दिन फेसबुक पर वही कमेंट करना, लोगों को गाली देना, किसी को बुरा बोल देना, राजनीति की बातें। जितना देर मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जितना देर आप अपने फेसबुक पे और अपने मोबाइल पे व्यस्त रहते हैं, अगर उतना देर अपने बच्चों के भविष्य के लिए, आप अपने जीवन के लिए सोचे तो शायद हमारा जीवन इससे बेहतर होगा और हमें किसी के पीछे भागने की जरूरत नहीं होगी। जिस खेसारी को आप प्यार करते हैं उस खेसारी की तरह बनना है तो आपको अपने जीवन का धारा चेंज करना पड़ेगा। आपको जितना फोकस आप फालतू चीज में करते हैं उस फोकस को आप अपने काम में लगा दीजिए, अपने खुद पे लगा दीजिए, तो दुनिया बड़ी छोटी है और ये दुनिया बहुत बड़ी, करने वाले के लिए बहुत छोटी चीज हो जाती है।
खेसारी जी, आपके कान से ब्लड आ रहा है, जरा उस बारे में बताएंगे? अभी कान का आपने नाम लिया है।
अरे ठीक है, कल चोट लग गई थी मुझे और बहुत तगड़ा चोट लगा था, तो मैं एक्सरा कराया हूँ, ठीक ठाक है अभी, कोई दिक्कत नहीं है। अभी तो फिर शूट पे ही जाऊँगा। चोट लगने के बाद भी मैंने एक घंटे काम किया ताकि किसी प्रोड्यूसर का नुकसान ना हो, लेकिन फिर भी बर्दाश्त नहीं हुआ, अंधेरा अंधेरा हो रहा था मेरे आंखों के नीचे। और हाँ, फाइट सीजन सीन चल रहा था मेरा, वो एक सिनेमा है जो मेरा सैयारा के लेना, उसी में एक अंग्रेज के साथ मेरी फाइट होती है, उसी में लग गया।
फाइट सीजन चल रहा है क्या?
वो अंग्रेज था बेचारा, मार दिया तो मार दिया तो फूल गया सब, बर्फ से धोए, लेकिन रात भर एक एक अलग से सो रहे थे।
तो आप बदला लेंगे उस अंग्रेज से? आप अंग्रेज से बदला लेंगे आप?
आए रियल होता तो ले लेता <laughs> लेकिन फिल्म है कैसे लूँ, फिल्मों में ले ही रहा हूँ, उससे ख़त्म कर रहा हूँ, लेकिन ओरिजिनल में नहीं, क्या करें, दिक्कत है, हमारा प्रॉब्लम है। फिर एक्सरा कराया और करा के आया तो छः बजे सुबह सोया, तब तक आपकी टीम आ गई। तो बस यही है, मैं जीवन में यही चाहता हूँ कि अगर हम किसी की सिर्फ बुराई करें, आज कुली नंबर वन में मैंने एक आईना दिखाया है और हर आदमी उस आईना को देखने का काम करेगा, तो मुझे लगता है कि हर आदमी उस अपने आईना उस आईना को अपने बच्चों के अंदर ढालने का काम करेगा और हर बच्चे अपने पिता और माँ के अंदर वो खूबसूरती और वो खुशियाँ देखने की और ढूंढने की कोशिश करेंगे, तो शायद इस धरती पे कोई अनाथ नहीं होगा। तो मेरी कोशिश यही है, बशर्ते अब तो जनता का ये डिसीजन है, इनका प्यार है कि एक अच्छी चीज़ को कितना ये मोहब्बत देते हैं, कितना प्यार देते हैं। आज एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, कि सारी पार्टियां ने मोदी जी की बुराई करने पे फोकस किया, उन्होंने राष्ट्रवाद की बात की। जीत तभी होती है जब हम अपनी बातें करते हैं। बाकी पार्टियों का दशा क्या हुआ? लंका के रावण की तरह हनुमान जी गए, कपड़ा किसका? रावण का। तेल किसका? रावण का। माचिस किसका? रावण का। जली किसकी? रावण की। मंच उनके होते थे, माइक उनके होते थे, स्टेज उनके होते थे, लोग उनके होते थे, और बात किसकी होती थी? मोदी जी की। हम अपनी बातें नहीं रख पाते हैं। तो हमें जरूरत है जो हम किसी और की बातों को लेकर किसी और को दोषी ठहराने से अच्छा है कि हम अपने जीवन की बातें इतना अच्छा कुछ कर दे कि दुनिया हमारी बातें करे। हमारी बुराई में भी हमारी सच्चाई है। अगर जिसको, और आज की दुनिया पढ़ी लिखी है, पहले के लोग अनपढ़ थे तो एक पढ़ा लिखा आदमी का हर आदमी बात मानता था कि नहीं यार पढ़ा लिखा है उसकी बातों को मान लो, क्योंकि बाकी सब अनपढ़ थे तो उनको लगता था कि ये ज्ञानी है, उनके मन में बैठ गया था। लेकिन आज हर घर में एम बी बी एस लड़के हैं, बी कॉम किए हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, विदेश पढ़ रहा है, माने हर घर में आज शिक्षित लोग हैं। तो आप उनको नहीं बरगला सकते और आप उनको उल्लू नहीं बना सकते, क्योंकि हर बच्चा आज सोशल मीडिया पे एक्टिव है, वो जानता है कि सच्चाई क्या है और बुराई क्या है। तो हमें जमीनी लेवल पे हर नेताओं को भी बात करूंगा और मैं हर स्टार को भी बात करूंगा कि हम पल भर के खुशी के लिए हो सकता है कि गंदा गाना गा दें, लेकिन अगर पूरी जीवन की खुशी चाहिए, हमने गाया है बीच में बहुत सारी चीजें, जब मुझे आभास नहीं था आज से चार पाँच साल पहले, तो मैंने भी चीजें की, उस समय ज्ञान नहीं था मुझे, लेकिन जब से समाज का आईना मुझे मेरे सामने आया है तब से उस चीजों को बदलने में मुझे टाइम लग रहा है। तो मैं आने वाले पीढ़ी को भी कहूंगा कि अच्छी चीजों पे आप चुनाव करेंगे, ठीक है, आप गाइए गाइए, लेकिन उसमें किसी को व्यक्तिगत किसी को कोई ठेस नहीं पहुंचे, किसी भी माँ बहन को ठेस नहीं पहुंचे, किसी भी लड़की को जो जाने वाली रास्ता है, कोई जरूरी नहीं कि वो किसी की वाइफ ही है, वो किसी की बहन भी हो सकती है। तो अगर हर लड़की को जाने वाले रास्ते पे बहन हम समझे तो हमारी भी बहन उस रास्ते से जाती है, तो ये दुनिया भी उस बहन को बहन ही समझेगी। तो हमें खुद को बदलने की जरूरत है और एक समाज का आईना है कुलीन नंबर वन। तो हमारी कोशिश है कि, और हमारा विश्वास भी है जो हमारी जनता उसको ढेर सारा प्यार जरूर देगी, क्योंकि वो एक सोशल बेस पे कहानी है और दुनिया का समाज का आईना है। तो कोशिश हमारी है, बस अब जनता का प्यार का जो भी फैसला होगा मेरे सराखों पे होगा। ये अगर आ, मुझे एक्सेप्ट करती है तो भी अच्छा है, और नहीं भी करेगी तो भी मैं इनके दिल में ही रहने वाला हूँ। फिर कोशिश करूँगा कि, क्योंकि हार को जीतने वाले को ही बाजीगर कहा जाता है। और बहुत दिन बाद मेरा सिनेमा रिलीज हो रहा है। लास्ट सिनेमा मेरा रिलीज हुआ था अक्टूबर में, तो मुझे लगता है कि सात आठ महीने बाद मेरा एक सिनेमा रिलीज हो रहा है। और इसीलिए मैंने अच्छे सिनेमा का चुनाव किया है कि नहीं, जो सिनेमा मेरा अच्छा है उसके लिए मैं फोकस करूंगा और दुनिया को बताऊंगा कि मेरा सिनेमा बहुत अच्छा है।
चलिए, thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.